मैं कोंढाणा, मैं वही किला जहां की मिट्टी से मराठा साम्राज्य की वीरता की सुगंध आती है। हां, मैं कोंढाणा, जिसकी दीवारें आज भी वीर मराठा सैनिक तानाजी की वीरता के गीत गाती हैं और इसी धरती पर छत्रपति शिवाजी महाराज के कदम पड़े, जिनके नाम से ही मुगलों के छक्के छूट जाया करते थे। मुझे वीर तानाजी की वजह से शिवाजी महाराज के द्वारा सिंहगढ़ की नई उपाधि मिली, जिससे मेरी प्रतिष्ठा में चार चांद लग गए। मेरा इतिहास लगभग दो हज़ार साल पुराना है। मैं सह्याद्री पर्वतमाला के भुलेश्वर पहाड़ी पर स्थित हूं। हर तरफ से तीव्र उतार और मेरी ऊंचाई का फायदा मुझे मेरे संरक्षण के लिए होता है। मुझ पर छत्रपति शिवाजी महाराज के अलावा भी कई राजाओं ने राज किया। आज मैं आपको अपनी आत्मकथा इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। मैं आपको बताऊंगा कि मेरा नाम कोंढाणा से सिंहगढ़ कैसे पड़ा। बात है सन सोलह सौ उनचास की। शिवाजी महाराज ने अपने पिता की रिहाई के लिए मुझे आदिल शाह को समर्पित कर दिया था। सोलह सौ पैंसठ में शिवाजी महाराज ने मुगलों के साथ एक संधि में, जिसे पुरंदर की संधि कहा जाता है, उसमें बाईस किलो समेत मुझे भी मुगलों को लौटा दिया था। मैं सोलह सौ सत्तर के समय से मुगलों के पास था और स्वराज की राजधानी मेरे काफी नजदीक थी। मुझे उस समय कोंढाणा के नाम से जाना जाता था। कोंढाणा यानी मैं कभी मजबूत और बड़ा किला होने के साथ साथ काफी सुरक्षित भी था और यहां से पूरे पुणे पर नजर रखी जा सकती थी। और ऐसा किला शत्रु के पास रहना स्वराज्य के लिए बाधा उत्पन्न कर सकता था। इसलिए शिवाजी महाराज चाहते थे कि यह किला कैसे भी करके मराठों के कब्जे में आ जाए, लेकिन तीव्र उतार और काफी ऊंचाई की वजह से मुझे हासिल करना वो भी मुगलों से बड़ा चुनौती भरा काम था। इसलिए शिवाजी महाराज ने एक दिन बैठक बुलाई और बैठक में यह तय होना था कि कोंढाणा पर चढ़ाई करेगा कौन। उसी दिन शिवाजी महाराज के बचपन के मित्र और मराठा सूबेदार तानाजी मालुसरे अपने बेटे रायबा के विवाह का निमंत्रण देने महाराज के पास आए थे। आते ही उन्हें पता चला कि कोंढाणा पर चढ़ाई करने की मुहिम बनाई जा रही है। बैठक में शिवाजी महाराज के आह्वान किए जाने पर तानाजी मालुसरे उठ खड़े हुए। महाराज को कोंढाणा मुहिम पर खुद को भेजे जाने के आग्रह करने लगे।
अपने बेटे के विवाह को छोड़कर तानाजी मालुसरे मुहिम पर जाना चाहते थे। ये देखकर वहां के सारे सरदार सैनिक अचंभित हो गए। छत्रपति शिवाजी महाराज और बाकी लोगों ने उन्हें समझाने के प्रयत्न किए, लेकिन तानाजी मालुसरे कहां सुनने वाले थे। आखिरकार तानाजी मालुसरे कोंढाणा मुहिम का नेतृत्व करेंगे, ये तय हुआ। शिवाजी महाराज को तानाजी की जिद के आगे झुकना पड़ा था। अब बात थी कि कोंढाणा पर चढ़ाई करें कैसे। मैं इतनी ऊंचाई पर हूं और बेहद तीव्र उतार होने की वजह से मुझ पर सीधे हमला करना नामुमकिन था। पूरी छानबीन करने के बाद तय हुआ कि मराठा सैनिक मेरे पीछे की तरफ से किले पर चढ़ेंगे और मराठा सैन्य भी कम रहेगा। मेरे पीछे वाली बाजू नब्बे डिग्री सीधी, इसलिए चढ़ाई भी बड़ी मुश्किल थी। इसलिए मुगल किलेदार जानता था कि यहां से तो हमला नहीं होगा, इसलिए पीछे की तरफ ज्यादा सैनिक भी तैनात नहीं किए गए थे। जब तानाजी को कोई विकल्प नजर नहीं आया तो उन्होंने अपने चार पांच बहादुर सैनिकों के साथ किले के ऊपर चढ़ना आरंभ कर दिया। तानाजी धीरे धीरे थोड़े समय पश्चात मेरे बिल्कुल नजदीक आ पहुंचे। फिर उन्होंने एक पेड़ में रस्सी को बांधकर नीचे की ओर किया, जहां से उनके और भी सैनिक किले पर चढ़ सकें। उस समय मेरी रखवाली का जिम्मा उदयभान राठौड़ के पास था। उदयभान पहले एक राजपूत सेनापति के प्रमुख थे। जब तानाजी मेरे ऊपर चले आए तो उनके भाई सूर्य मालुसरे और उनके अन्य सैनिक दूसरी तरफ कल्याण द्वार की तरफ पहुंच गए थे और द्वार के खुलने का इंतजार कर रहे थे। किले में सफलतापूर्वक दाखिल होने के बाद तानाजी और उदयभान के बीच घमासान युद्ध हुआ। उस रात मराठा सैन्य और मुगल सैन्यों के बीच काफी घनघोर युद्ध हुआ। इसी बीच तानाजी मालुसरे और मुगल किलेदार उदयभान के बीच युद्ध चल रहा था। तभी तानाजी की ढाल टूट गई, पर फिर भी उन्होंने हार न मानते हुए अपनी पगड़ी निकालकर तानाजी ने उसकी ढाल की तरह उपयोग किया। मराठा सेना जीत ही रही थी कि तभी तानाजी मालुसरे गिर गए और वीर गति को प्राप्त हो गए। ये देखकर मराठा सैनिकों में खलबली मच गई। मराठा सैन्य पीछे हटने लगे और सैनिक किले के पीछे की ओर भागने लगे। ये देखकर तानाजी मालुसरे के भाई सूर्यजी ने पीछे की ओर डोर ही काट डाली और मराठा सैन्य को आगाह किया, या तो यहां से कूदकर मारे जाओ या फिर मुगलों से लड़कर किला जीतकर अपनी जान बचाओ। अब मराठा सैनिकों के पास कूदकर मर जाने या फिर मुगलों से लड़ने के अलावा कोई पर्याय नहीं था।
फिर एक बार मराठा सैनिकों ने पूरे जोश के साथ मुगल सैनिकों पर हमला बोल दिया और पूरी रात के घनघोर युद्ध के बाद मुझे हासिल कर लिया। मैं कोंढाणा किला शिवाजी महाराज के अधीन हो गया और मुगल इस युद्ध में पराजित हो गए। जैसे ही किला मराठों के हाथ वापस आया, वैसे ही शिवाजी महाराज ने एक वाक्य को बड़े ही तेज आवाज में कहा और वह ये था, गढ़ आला पण सिंह गेला, यानी गढ़ तो आया परंतु शेर चला गया। और तानाजी के नाम पर ही मेरा नाम सिंहगढ़ पड़ा। यदि आप मेरे यहां घूमने आना चाहते हैं, मुझे देखना चाहते हैं और उस वीरता की कहानी को महसूस करना चाहते हैं, तो महाराष्ट्र के पुणे में स्थित मैं छह किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में स्थित हूं और समुद्र तट से लगभग तीन फुट ऊपर हूं। ये किला यानी मैं पर्यटकों को अपनी ओर काफी आकर्षित करता हूं। मैं पुणे के किसी भी स्थान से लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करता हूं। मैं लगभग पुणे के तीस किलोमीटर दूर स्थित हूं। मेरे प्राचीर पर खड़े होकर आप पुरंदर, राजगढ़, तोरणा, लोहगढ़, विसापुर, तुंग आदि बड़े बड़े दुर्ग आसानी से देख सकते हो, जो वाकई में एक चमत्कारी दृश्य का रूप ले लेता है। अगर आप अपने निजी वाहन से किले पर जाना चाहते हैं तो वन विभाग आपसे एक शुल्क लेता है, जो टू व्हीलर के लिए बीस रुपये और चार पहिया वाहन के लिए पचास रुपये होता है। किले पर पार्किंग की सुविधा उपलब्ध कराई गई है, इसलिए आपको गाड़ी पार्क करने में दिक्कत कभी नहीं आएगी। किले पर छोटी छोटी दुकानें हैं जहां से आप खाने पीने के स्नैक्स और भी कई सामान ले सकते हैं। मेरे यहां आपको बहुत सी चीजें देखने को मिलेंगी, आपको अन्य जगह पर वो चीजें कभी नहीं मिलेंगी। आपको किला देखने के लिए लगभग दो से तीन घंटे का वक्त लगने वाला है। मैं इतनी ऊंचाई पर होने के कारण आपको यहां से राजगढ़, लोहगढ़ और भी बहुत सारे किले दिखाई देंगे। मेरी शुरुआती चढ़ाई पर सबसे पहले आपको पुणे दरवाजा दिखेगा और यहाँ पर पुणे दरवाजा नाम के दो दरवाजे हैं। पुणे दरवाजे से आगे आते ही कल्याण दरवाजा देखने को मिलेगा और इस दरवाजे से आपको राजगढ़ दिखेगा। किले पर स्थित कई दरवाजे आज जीर्ण शीर्ण अवस्था में हैं। मेरा मुख्य आकर्षण तानाजी कड़ा इसी जगह है। खंडकड़ा से आगे जाने पर तोपखाना देखने को मिलेगा। यहाँ पर युद्ध के लिए लगने वाली सामग्री रखी जाती है, लेकिन दुर्भाग्यवश यहाँ पर आपको कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि किले के ज्यादातर ढांचे आज खंडहर हो चुके हैं। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में बहुत बड़ा योगदान देने वाले बाल गंगाधर तिलक का बंगला यहाँ पर है। गर्मी के दिनों में तिलक यहाँ आकर आराम किया करते थे।
महात्मा गांधी जी भी तिलक साहब से मिलने तीन चार बार इस बंगले पर आए थे। अगर आपको कभी भी मुझसे मिलने या मेरे यहाँ घूमने का मौका मिले तो वहां पर अंदर चूल्हे पर बना झुणका भाकर खाना ना भूलें। मेरे यहाँ आप आसानी से पहुंच सकते हैं। मैं पुणे से मात्र तीस किलोमीटर की दूरी पर हूं और पुणे शहर यातायात के क्षेत्र में काफी आगे है। तो दोस्तों, ये थी मेरी कहानी, यानी कोंढाणा और सिंहगढ़ की कहानी। मेरी आत्मकथा आपको कैसी लगी और तानाजी मालुसरे की बहादुरी के लिए अपने शब्द कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। हर हर महादेव। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।